Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. My name is pankaj dhingra, a proud FinTramer and your faculty for Strategic Business Leader Exam. Welcome, welcome to a brand new session on SBL Shorts, SBL Memory 8 series. बिल्कुल ये वही सीरीज है जहां हम एक बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक उठाते हैं, एक ऐसे टॉपिक को उठाते हैं जो हमें बहुत मुश्किल लगता है और उसको हम बिल्कुल और बिल्कुल आसान तरीके से समझते हैं। एग्जाम्पल्स भी बात करते हैं और examiner के पर्सपेक्टिव से भी समझते हैं कि examiner क्या पूछ सकता है और उसको बिल्कुल अपने अंदर समा लेते हैं। बिल्कुल ठीक, आज हम एक और टॉपिक उठाने वाले हैं जो मुझे लगता है क्योंकि आज बहुत सारे, आजकल बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं, बहुत सारा इंडस्ट्री इंपैक्ट हो रही है इन मॉडर्न चेंजेस से, तो ये चीज़ हमसे फिर पूछी जा सकती है। तो आज हम टेस्ट करेंगे discussion on a technical article which is cryptocurrencies and initial coin offerings. बिल्कुल ठीक, जैसा कि मैंने पहले भी कहा, Technical Article आपको नए नए एरियाज को टच करने के लिए होता है ताकि नए नए एरियाज आपको आएं और आपको पता रहे कि इंडस्ट्री में क्या क्या चीज़ें नहीं आ रही हैं और उनका इंपैक्ट कॉर्पोरेट्स के ऊपर या इंडस्ट्री एट लार्ज के ऊपर कैसे पड़ता है। यही पर्सपेक्टिव है इस Technical Article का भी, जहां हमें वो समझाना चाहता है कि इस टर्म का which is cryptocurrencies का या इनिशियल कॉइन ऑफरिंग्स का इंपैक्ट कॉर्पोरेट पे क्या पड़ सकता है, किन किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए। वही सब समझेंगे आज और एंड में ये भी समझेंगे कि अगर एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आए तो हम उसे प्रैक्टिकली स्मार्टली कैसे आंसर करें। तो चलें आगे। बिल्कुल sir, what is the purpose of technical article? अरे सर कितनी बार बताओगे, समझ में आ गया सर। Technical Article बहुत इंपॉर्टेंट है। Technical Article वो एरिया है जहां बच्चे अच्छा नहीं कर रहे होते हैं। Technical Article वो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है जो नया एरिया होता है, जैसे cryptocurrency है, जैसे सर आपने लास्ट टाइम में ब्लॉकचेन भी कराया था। बिल्कुल ठीक है सर, examiner फोकस करता है सर इस एरिया पे और हमें Technical Article पढ़ के जाना चाहिए। सर हम समझ चुके हैं सर, हमें बार बार मत बताओ। बिल्कुल ठीक, thanks for revising this. आपने Technical Article जरूर और जरूर पढ़ के जाना है। बहुत सारे हमने अपनी क्लासेस में ऑलरेडी कवर कर लिए हैं। जिन चीज़ों को हमें स्पेसिफिक स्ट्रेस देना है उनके लिए हम इन वीडियोस में स्पेसिफिकली आपके लिए लेके आ रहे हैं। बात समझ में आती है बच्चे? बिल्कुल आती है। तो देखें हम इसमें हमने पढ़ना क्या है। बिल्कुल सर, आज हम पढ़ेंगे cryptocurrencies and initial coin offerings, जिन्हें हम आईसीओज भी बोलते हैं। थोड़ा सा समझते हैं ये है क्या, फिर इस पे आएंगे कि examiner क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है। बिल्कुल ठीक से, वाई this, ये हमारे लिए जरूरी क्यों है? Because student should really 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 understand कि ये cryptocurrencies का कॉन्सेप्ट है क्या एंड इसका इंपैक्ट क्या है from the disruptive technology standpoint and their application on the short term and long term financing. Cryptocurrencies का अगर मैं कंपैरिजन बोलूं या मैं कोई एग्जांपल आपको देना चाहूं तो एक नाम जो आप सबके मन में आएगा और आप सबने कहीं ना कहीं किसी न किसी शेप एंड फॉर्मेट में सुना होगा, वो है बिटकॉइन।
बिटकॉइन एक तरह की you know cryptocurrency है जिसको हम डिजिटल करेंसी भी बोल सकते हैं, जो वर्चुअल करेंसी भी बोल सकते हैं। एक ऐसी करेंसी है जो एग्जाम्पल है cryptocurrency का, जो हमारे लिए बहुत पॉपुलर भी है और हमने सुना भी है और बहुत लोगों ने उससे बहुत पैसे भी कमाए हैं। बात समझ में आती है बच्चे? बिल्कुल आती है। आज हम इसी चीज को समझेंगे कि एक्चुअली में ये है क्या और इसका यूसेज किस तरह से लोग कर रहे हैं और किस तरह से ये कॉर्पोरेट को भी इंपैक्ट कर सकता है, ताकि अगर आप as a strategic business leader कहीं पे बैठे तो आपको पता हो कि cryptocurrency का कॉन्सेप्ट क्या है, आईसीओ से आप क्या कर सकते हो, किसके क्या प्लसेस हैं, क्या माइनसेस हैं। और अगर examiner हमारे पास आया तो हम बोलेंगे मिस्टर examiner हम तो फिनट्रैमर हैं, हमें तो पता ही है ये। बिल्कुल ठीक। ये आपका जितना भी कंटेंट है ये ACCA के Technical Article से निकाला हुआ है। मैंने उन्हीं से पॉइंट्स निकाले हैं ताकि आपको इजी समराइज में मैं बता सकूं। मैं इस वीडियो के डिटेल्स में आपको Technical Article का पाथ भी दे रहा हूं, जहां आप क्लिक करेंगे तो आप सारे Technical Article देख सकते हैं। सारे Technical Article SBL के अलावा भी देख सकते हैं, तो सारे सब्जेक्ट के टेक्निकल आर्टिकल्स वहां हैं, आप देख सकते हैं। वो चीज आपको एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से जरूर और जरूर देख के जानी चाहिए। बात समझ में आती है? बिल्कुल आती है। चलो हम वापस आते हैं, cryptocurrencies हैं क्या, डिजिटल एसेट्स होती क्या हैं। मैंने लास्ट टाइम आपको जो मैं ब्लॉकचेन का Technical Article करा रहा था तो मैंने आपको वहां एक एग्जाम्पल दिया। मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि देखो ऐसा है, आप ACCA को थाउजेंड पाउंड ट्रांसफर करते हो। जब थाउजेंड पाउंड ट्रांसफर करते हो तो अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करते हो। जब अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करते हो तो अपने क्रेडिट कार्ड को वेबसाइट पे डिटेल डालते हो। आपका वेबसाइट किसी ना किसी पेमेंट लिंक से या इंटरमीडियरी से लिंक्ड है, वो कहीं ना कहीं एक पेमेंट गेटवे से कनेक्ट होता है और पेमेंट गेटवे से कनेक्ट होकर पेमेंट एक रिस्पेक्टिव कंट्री के पेमेंट लिंक में चली जाती है, जो फिर उसके बैंक से लिंक होता है, जहां पेमेंट गेटवे उसको बैंक में पहुंचा देता है। बिल्कुल ठीक। जब ये पूरी ट्रांजैक्शन होती है तो कहीं ना कहीं आपके ऊपर बड़े सारे चार्जेस भी आते हैं, because ये कोई भी काम, ये जितने भी चैनल्स हैं या इंटरमीडिएरीज हैं, ये फ्री में तो करने वाले हैं नहीं, तो ये सारे के सारे चार्जेस लेते हैं, ताकि ये थाउजेंड पाउंड जहां ट्रांसफर हो रहे हैं वो थाउजेंड पाउंड जब वहां पहुंचे तो उसके ऊपर इन्हें चार्ज मिल जाए। इसीलिए जब आप ट्रांसफर करते हो तो एक्सचेंज रेट शायद 98 99 का होता है। जब आपके पास चार्ज आपके क्रेडिट कार्ड में आता है तो शायद वो 102 103 रुपीस का आता है। जो ये तीन चार रुपए होते हैं, ये चार्जेस होते हैं इस ट्रांसफर को मटीरियलाइज करने के। बिल्कुल ठीक। Cryptocurrencies as a concept आया कि एक वर्चुअल करेंसी रहेगी, जहां आप वर्चुअल करेंसी में आपके पास एक वर्चुअल वॉलेट होगा, आप उस वॉलेट से वर्चुअल करेंसी निकालोगे और ACCA को डायरेक्टली ट्रांसफर कर दोगे। ये कोई इंटरमीडिएरी बीच में नहीं होगी, और क्योंकि ये कोई इंटरमीडिएरी बीच में नहीं होगी तो कोई चार्ज नहीं होगा, कोई टाइम खराब नहीं होगा, तो फटाफट से हो जाएगा।
cryptocurrency यही एक कॉन्सेप्ट है। ऐसा ही बिटकॉइन भी जो cryptocurrency का ही एक टाइप है, वो एक कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर हम ये समझते हैं कि बिटकॉइन अगर आपके पास है तो आप बिटकॉइन किसी को भी दे सकते हो, क्योंकि एक वर्चुअल करेंसी है, आपने किसी को भी दी, उसने ली, उसके अगेंस्ट में आपको जो भी कंसिडरेशन उसने देना है वो दिया, and so on so forth. तो एक पैरेलल करेंसी है, एक वर्चुअल करेंसी है जो हमारी नॉर्मल करेंसी के सेपरेट चलती है, पैरेलल चलती है, जिसके लिए कोई भी बैंक की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती है। क्योंकि बैंक की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती है तो खर्चे नहीं होते हैं, खर्चे नहीं होते हैं तो एक्सपेंस नहीं होते हैं, एक्सपेंस नहीं होते हैं तो हमारे को कोई भी खर्चा या एक्सपेंस देने की जरूरत नहीं है। यही होती है डिजिटल एसेट, यही होती है cryptocurrency in a very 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 layman's language. बात समझ में आती है बच्चे? बिल्कुल आती है। अब हम बात करते हैं मटेरियल कॉन्टेक्स्ट स्टैंड पॉइंट से या कॉन्टेक्स्ट स्टैंड पॉइंट से, जो आपका मटेरियल ऑलरेडी इस Technical Article में गिवन है। उन्होंने डिजिटल एसेट को डिफाइन किया, उन्होंने कहा फिजिकल फॉर्म होती नहीं, हमने पहले ही बोल दिया सर वर्चुअल फॉर्म है, मेरा वर्चुअल वॉलेट है, यहां से मनी वहां चली जाएगी, तो हमें पहले से ही पता है। राइट टू यूज, उन्हें पता है जिस भी होल्डर के पास, offer to the offer the holder of the digital code, जिसके पास भी वो डिजिटल कोड होगा, मेरे कॉइन्स हैं तो मेरे पास डिजिटल कोड है, तो उसके पास राइट है इसको यूज करने का, एक्सचेंज करने का। बात समझ में आती है बच्चे? बिल्कुल आती है। फिर हम आए different in operation. On the face of it exchange is very similar to use of money in the traditional currency system. However, the way the cryptocurrency operate is very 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 different, because सारा कुछ वर्चुअल फॉर्मेट में होता है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होता है, नोड्स के थ्रू होता है, कहीं ना कहीं ब्लॉक्स बने होते हैं, उन ब्लॉक्स के थ्रू होता है, और क्योंकि वो ब्लॉक्स बने होते हैं तो वो बहुत सिक्योर्ड होते हैं, बिकॉज एक नोड को पता होता है दूसरे नोड में क्या हो रहा है, जो चीज बैंक के कंटेक्स्ट में नहीं होती है। इसीलिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बहुत फेमस हो रही है, बहुत सारे यूजेस आ रहे हैं, बिकॉज ये बहुत और बहुत सिक्योरिटाइज होती है और इसको हैक करना भी बहुत मुश्किल है। बात समझ में आती है बच्चे? बिल्कुल आती है सर। आगे चलते हैं। अब हमने बात किया डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर क्या है। देखो बच्चे, जब इतने सारे आपके नोड्स हैं, इतने सारे कंप्यूटर आपस में लिंक्ड हैं और इतनी सारी ट्रांजैक्शन हो रही हैं, तो कहीं ना कहीं डिजिटल लेजर तो है ही। बिल्कुल ठीक, मैनुअल लेजर तो होता नहीं है, बैंक तो है नहीं बीच में, तो डिजिटल लेजर होता है एक, और वो जो डिजिटल लेजर होता है ना वो डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, बिकॉज हर कंप्यूटर, हर नोड अपना लेजर खुद मेंटेन करके चलता है और उसे सारी इंफॉर्मेशन होती है। इसे हम डिजिटल डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क भी बोलते हैं या लेजर भी बोलते हैं, जहां पे सारी की सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है in that ledger of all the PCs that are linked in this chain. इसी को ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी भी बोलते हैं, इसी को हम cryptocurrencies की वर्कआउट मेथोडोलॉजी भी कहते हैं। बात समझ में आती है बच्चे? बिल्कुल आती है। दी फिएट करेंसीज, जो पुरानी करेंसीज हैं, operate through central banking system, जो यहां नहीं होता है, यहां तो सब कुछ वर्चुअल होता है। In cryptocurrency system there is no central bank, we all know that. There is no central records, there is no central authority, it is operated in, you know, using a digital ledger system. बिल्कुल सर, आपने लेमनिश लैंग्वेज में बिल्कुल समझा ही दिया हमें। Distributed ledger is in effect a huge database जिसका कोई एक सिंगल डेफिनेट वर्जन नहीं होता है। आपको हर कंप्यूटर में मिलेगा ये, कोई भी कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर के बिना मूव ही नहीं हो सकता है, इसीलिए ये बहुत ही सिक्योरिटाइज होता है। This present a clear advantage over the traditional banking system in which central record could be hacked and manipulated. To successfully manipulate a digital ledger system, every single copy of ledger would need to be hacked and altered, which is near to impossible. बिल्कुल एक टाइम पे सबको हैक करना पड़ेगा, वो तो पॉसिबल ही नहीं है, इसलिए ये चीज हो ही नहीं सकती है। बात समझ में आती है बेटे? बिल्कुल आती है सर। आगे चलें, चलो इसके बेनिफिट्स क्या हैं cryptocurrencies के। देखो सबसे बड़ा बेनिफिट तो हमने समझ ही लिया सर, ट्रांजैक्शन चार्ज नहीं होता। दूसरा, रिड्यूस करेंसी रिस्क नहीं होता, करेंसी का कोई रिस्क नहीं है ना, मूवमेंट नहीं है करेंसी में, बिकॉज करेंसी तो है नहीं, डॉलर इतने का हो गया, पाउंड इतने का हो गया, वो तो होना नहीं है, बिल्कुल ठीक। Reduce currency risk, avoid bank transfer and regulator fees, बिल्कुल ठीक है sir. Easier business transaction with wider range of domestic and international user, कहीं पे भी कैसे भी आप पैसा ट्रांसफर कर सकते हो, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। Cryptocurrencies could be potentially offer a more stable currency to locations with unstable local currencies, बिल्कुल जहां अनस्टेबल है वहां भी स्टेबिलिटी लेके ये आ सकता है। बात समझ में आती है? बिल्कुल आती है। अब ये तो हुए इसके बेनिफिट, हमें कुछ ना कुछ लिमिटेशन भी इस पर जरूर नजर आएगी। देखो इतनी बड़ी करेंसी चल रही है, इतना बड़ा पैरेलल इकॉनमी चल रही है, तो क्यों आज भी वो बैंक्स नहीं ले सके या जो गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने उसको रेगुलेट नहीं किया? कहीं ना कहीं तो इशू रहा होगा। क्या लिमिटेशन है उसकी? सबसे पहली लिमिटेशन है lack of accountability as there is no governance system, because आज की डेट में भी ये पैरेलली मेंटेन हो रही है, रेगुलेशन के अंदर अभी भी नहीं आई है। सब दूसरी, the lack of central authority also means lack of consumer protection, because आपके पास कंज्यूमर प्रोटेक्शन में नहीं है। अगर आपके पास आपकी करेंसी है तो कहीं ना कहीं सेंट्रल बैंक एश्योर करता है कि वो करेंसी वाइबल रहेगी, बट cryptocurrency के पास ऐसे कोई गवर्नेंस नहीं है, तो कहीं ना कहीं वो रिस्क आपके पास है। Investor lose their funds if they their password is lost, because सब कुछ वर्चुअल है, तो कहीं ना कहीं अगर कोई भी प्रॉब्लम आई तो आप अपनी करेंसी लूज आउट कर सकते हो, ये एक प्रॉब्लम है। Due to high level of confidentiality afforded to users along with the challenge of tracking transaction, cryptocurrencies can facilitate illicit activities such as money laundering. अगर रेगुलेटेड नहीं होगी मेरे बच्चे तो कहीं ना कहीं कहीं गलत एक्टिविटीज़ के लिए भी ये फंड इस्तेमाल हो सकते हैं। तो मनी लॉन्ड्रिंग और इलीगल ड्रग ट्रांजैक्शंस या कुछ और जो हमने कभी सुना ही ना हो, उनके लिए भी इस्तेमाल हो सकता है। But despite this, all I can tell you is cryptocurrencies day by day बहुत और बहुत पॉपुलर होती जा रही हैं, और उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि बहुत ईजी हैं और बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट होती जा रही हैं इन दी पैरेलल इकोनॉमी। बात समझ में आती है बच्चे? बिल्कुल आती है। अब हम गए आगे, cryptocurrency as an investment या cryptocurrency as a medium of exchange.
अगर आप बिटकॉइंस को भी देखोगे तो एक तो है आप एक्सचेंज कर सकते हो, जैसा मैंने बोला आप इंडिया से पैसा दे सकते हो ACCA यूके को, तो एक एक्सचेंज हो सकता है। एक आप इन्वेस्टमेंट की तरह भी रख सकते हो कि मुझे cryptocurrency में पैसा इन्वेस्ट करके रखना है। तो दोनों तरह की चीजें पॉसिबल हैं, इन्वेस्टमेंट भी और एक्सचेंज भी। अब हम आते हैं ये इनिशियल कॉइन ऑफरिंग्स क्या है। आईपीओ सुना है बच्चे? सर बिल्कुल सुना है। कंपनी शेयर निकालती है, मार्केट से पैसा लेती हैं तो शेयर्स देती हैं उन्हें और उसके अगेंस्ट में उन्हें पैसा मिलता है, which they can use it for their own benefit and you know of course the benefit for the company. Initial coin offerings भी वही होता है, जहां पे कॉइन्स निकाले जाते हैं। कॉइन्स निकालने का सबसे बड़ा जरिया क्या है, सबसे बड़ा रीजन क्या है? ताकि कंपनी फंड इकट्ठे कर सकें। अगर कंपनी अपने फंड इकट्ठे कर लेंगी पैरेलल इकोनॉमी में या पैरेलल मार्केट में, तो जो पूरा का पूरा रेगुलेटेड एनवायरनमेंट है जहां उन्हें इतने सारे प्रोसेसेस करने पड़ते हैं फंड रेजिंग के लिए, वो शायद नहीं करने पड़ेंगे। इसी कारण से इनिशियल कॉइन ऑफरिंग्स भी एक parallel source of raising funds है जो मार्केट में अब पॉपुलर होता जा रहा है। और कॉर्पोरेट के लिए वो चीज़ ईज है, बिकॉज उसमें ईज ऑफ रेजिंग मनी होता है, कॉस्ट भी कम होती है और पैसा जल्दी मिल जाता है। इसलिए कॉर्पोरेट सोचते हैं कि आईपीओ की जगह ना आईसीओस कर लो, बट अभी भी ये बहुत कॉमन नहीं है। क्यों नहीं है? थोड़ा सा पढ़ते हैं। Cryptocurrencies can also be used as a method of raising finance, हमने बात करी ली। This is achieved through creation of decentralized network in an ICOs. ICOs have degree of similarity with IPOs, जो हमने बात करी ली। However, there are some key differences. Number one, supporters, not investors. ICO involves supporters who buy into the system. Investors नहीं होते, उनका नाम सपोर्टर्स होता है यहाँ पे। ये चीज तो बहुत ईजी है और बहुत सिंपल है, बात समझ में आती है। There is no controlling authority to govern, ये हमने पहले ही बात करी। Unlike IPOs, ICOs in the most part are unregulated, ये भी हम बात कर चुके हैं। Originally ICOs were used by tech entrepreneurs as a method of raising finance. They need to create new blockchain based cryptocurrencies और रिलेटेड ऐप और सिस्टम्स। इनिशियली आया उन्हीं के लिए था, बट अब डे बाय डे बच्चे ये पॉपुलर होता जा रहा है। The niche approach to raise finance allows the company to raise finance very quickly and to bypass the heavily regulated markets. बात समझ में आती है बच्चे? बिल्कुल आती है। Popularity of ICOs soared in the later half of 2017, at which time they overtook venture capital as primary source of funding in their blockchain sector. बहुत सारी जगह हो रहा है बच्चे, हमें अभी पता नहीं है, बट ये चीज़ बहुत कॉमन होती जा रही है 2017 onwards. Even I have seen some transactions myself जहां पे ब्लॉकचेन फंडिंग हुई है। आगे चलें, बिल्कुल। Suitability, acceptability and feasibility of ICOs. बेटा सूटेबिलिटी, एक्सेप्टेबिलिटी, फिजिबिलिटी कहीं सुना है हमने? कहां सुना है? जहां सर आप स्ट्रैटेजी की बात करते हो, स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंटेशन की बात करते हो, तो आप देखते हो कि वो सूटेबल है, एक्सेप्टेबल है, फिजिबल है या नहीं। हमें यही चीज आईसीओस के पर्सपेक्टिव से देखनी है। सबसे पहली चीज, money can be raised quickly, we know that ICOs का बेनिफिट है उसमें। चीपर सोर्स है, वी नो दैट आईसीओस का बेनिफिट है उसमें। ईज है, वी नो दैट बेनिफिट है उसमें। ग्लोबल इन्वेस्टर बेस है, कहीं से भी कैसे भी पैसा रेज कर सकते हो, बेनिफिट है।
इमीडिएट लिक्विड इन्वेस्टमेंट है, बहुत बड़ा बेनिफिट है, जल्दी ले सकते हो, लिक्विड इन्वेस्टमेंट रहेगा, कभी भी वापस कन्वर्ट कर सकते हो। बात समझ में आती है? बिल्कुल आती है, बट रिस्क भी है बच्चे इसमें। वो रिस्क क्या है? क्योंकि ये अनरेगुलेटेड है तो you may end up raising more fund than it is needed. कोई बार तो है नहीं, तो आप कहीं ना कहीं फंड ज़्यादा रेज कर सकते हो जितना आपको चाहिए, तो वो भी एक प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा, कोई स्टैंडर्ड नहीं है इसका, वाइट पेपर नहीं है कहीं पे भी, कोई रेगुलेटेड नहीं है तो वाइट पेपर नहीं है, पता नहीं है क्या चीज़ होनी चाहिए, कैसी नहीं, कैसी क्या चीज़ नहीं होनी चाहिए, क्या इलीगल है क्या इलीगल नहीं है, तो वहाँ भी, भी इशू हो सकते हैं, बिकॉज आपके पास कोई बाइबल नहीं है जिसे आप रेफर करोगे। बिल्कुल ठीक। Anonymity and lack of transparency and oversight. Anonymity है ना, किसके पास है किसके पास नहीं है, अगर आपको पता ही नहीं है, इतनी ट्रांसपेरेंसी नहीं है, तो कहीं ना कहीं मनी लॉन्ड्रिंग या फ्रॉड होने की पॉसिबिलिटी भी बहुत बढ़ जाती है। And last but you know which is very important is fraud and the cyber security risk. क्योंकि ये ट्रांजैक्शन सारी की सारी आईटी इन्वायरमेंट में है तो साइबर सिक्योरिटी रिस्क भी है और ऐसे फ्रॉड्स होंगे जिसका हमें आज की डेट में शायद अंडरस्टैंडिंग भी नहीं है। बात समझ में आती है बच्चे? बिल्कुल आती है। अब हम गए सम टिप्स के ऊपर, कुछ ऐसी टिप्स जो एग्जामिनेशन स्टैंड पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। सबसे पहली चीज, अगर आपके पास ऐसा कोई क्वेश्चन आता है जहां आईसीओ की डिस्कशन हो रही है या cryptocurrencies की डिस्कशन हो रही है, तो आपने सबसे चीज करनी है, सबसे पहली चीज होनी चाहिए क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को ढंग से पढ़ना है कि वो पूछ क्या रहा है हमसे। दूसरा, you have to spend time in terms of analysing the situation कि वो कैसे फंडिंग हो रही है, क्यों हो रही है, क्या उसके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं, क्या ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, क्या आईसीओ ही सिर्फ ऑप्शन है या आईसीओ ऑप्शन क्या वहां पे एप्लीकेबल होता है, क्या ये वहां पे सूटेबल होगा, फिजिबल होगा या नहीं। इंपॉर्टेंट है डिटेल में समझना। Then comes, is there a situation where there is a real और urgent need for and quick need of the funds, क्योंकि सबसे बड़ा बेनिफिट तो क्विक और अर्जेंट फंडिंग का आईसीओ का बेनिफिट होता है। क्या वो रिक्वायरमेंट सही में हमारी है या हम वेट कर सकते हैं, क्या कॉस्ट ऑफ अलग अदर फंडिंग बहुत ज़्यादा है जो हम आईसीओ की तरफ जा रहे हैं, इस चीज़ का असेसमेंट भी करना है। And let's see if there is normal funding source available और नॉट, ये भी देखना जरूरी है। अगर वो नॉर्मल सोर्स ऑफ फंडिंग नहीं है तो ही आपको आईसीओ रिकमेंड करना है। And evaluate ICO thoroughly, pluses and minuses दोनों देखने हैं। मैनेजमेंट को आपको ये भी बताना चाहिए जो मैंने स्पेसिफिकली लिखा है, when assessing whether or not ICO is appropriate, company will need to look at these factors alongside with strategy, objective, operations and risk policies, risk policies, risk policies. बार-बार कह रहा हूं, अंडरलाइन कर रहा हूं, जरूर मैनेजमेंट को बताना है कि इसमें रिस्क है, आपको पता होना चाहिए और इन रिस्क को आपको ध्यान रखते हुए डिसीजन लेना चाहिए। And inform to the extent that it would be considered suitable, acceptable and feasible decisions. अगर आप ये रिकमेंड करके आओ भी, तब भी प्लस और माइनस साइड दोनों बता के आना examiner को कि ये इसके पॉजिटिव्स हैं, ये इसके नेगेटिव्स हैं, ताकि उसको ये पता हो कि आपको ब्लॉकचेन या cryptocurrency एज ए कॉन्सेप्ट बिल्कुल और बिल्कुल क्लियर है।
बात समझ में आती है बच्चे? बिल्कुल। This was it I wanted to cover from the cryptocurrency standpoint. मैंने इस पूरे Technical Article को बहुत नटशेल में समझाने की कोशिश करी है ताकि आपको एक एक कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए। I hope you like this video. You know, you should certainly subscribe to, to FinTram channel because we'll keep sending these videos, keep updating these videos, and of course please press the bell, bell icon ताकि आपको जब भी वीडियो आए आपको सबसे पहले पता चल जाए। बच्चे, एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको पता हो ये new new concept. As I said, कहीं कहीं कई बार examiner एक नई सिचुएशन लेके आता है जो SBL में बहुत और बहुत कॉमन है। अगर वो सिचुएशन को हम ढंग से कैप्चर कर लेंगे और इनको ढंग से अप्लाई करेंगे इन कॉन्सेप्ट्स को, तो हमें कभी प्रॉब्लम आएगा नहीं। हम तो फिनट्रैमर है सर, हम प्रॉब्लम आने देंगे ही नहीं। बिल्कुल। So with that, this pankaj dhingra signing off.